प्रिग्राम टाप सरी के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान मदीहा आबिद अली नाजिन आज के प्रिग्राम में हमने बात करनी है तरक्याती कामों की यह जो आप देख रहे हैं कि तरक्याती काम शहर लहूर में हो रहे हैं या फिर पहले से बनी हुई सड़क को दुबारा से ख प्रेंग दिया गया है हमने बात करनी है और इस ट्रेंड की जो कि इलतवा का शिकार है इसके इलावा शहर लहूर में सफाई मुहिम का क्या हाल है इस पर बात करनी है महिंगाई पर बात करनी है पहले हम आवाम से उनके मसाइल जानेंगे और फिर उन मसाइल को हम नुमाइं तो आफिस है, सुप्रीम कोट रिजिस्टरी है, इसके इलावा लाहॉर हाइ कोट है, एक सड़क पुरानी अनार कली को जा रही है और एक सड़क नहर को जा रही है, यहां पर में सड़क के ओपर जहां से औरिंज लाइन का अंडर ग्राउंड स्टेशन गुजर रहा है, अंड भी जानने की कोशिश करते हैं, कि मेंगाई के जिन को बोतल में कापू करने के लिए और जो इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट सामने आई है, वजीर आज़क की टेबल फर है, उसको पबलिश कप किया जाएगा, मेंगाई का जिमेदार कौन है, अवाम को कब बताया जाए इसके उपर सवालात उछाते हैं, चलिए यहां पर मौजूद शेहरियों से हम बात कर लेते हैं, यह सड़क पहले से बनी हुई थी, और इंज ट्रेंड के बाद यह खुदाई की गई है, उससे पहले खुदाई की गई थी, हमें ऐसा यह तासुर मिल रहा है कि यहां पर काम मिलतेवार का शिकार है, हाँ बिल्कुल यह तकरीबन यह सड़क जब मेट्रो के काम शुरू हो रहा था, यहां पर पहले कंटेनर लगाए हुए थे, ल्टी वाले उन्ने, वो कंटेनर लगाने से पहले, हमने छे माँ पहले वेट किया, मैं यहां पर कैफे बना रहा हूं, चे माँ वेट किया, उनके तरले मिनते करके यहां से वो कंटेनर लगाए हमने, कंटेनर लगाने के बाद पिर जी ओ आए है, इसके एकसिवेशन किया है, एकसिवेशन करने के बाद आप तक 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 तीन माँ गुजर गी हैं, ठीक है, अल्डी वालों को बोला है, ठेके समेल आती है इसमें बच्चे गरें मोटर सेटल वाले दिन जी तीन चार यहां पाइब कोई पूछने वाला नी है कोई कहब लेने वाला नी है हमने तो हजार दपा जो रैलिवेंट डपार्टमेंट हैं में हमने उनको भी बोला ठीक है लेकिन कोई यह पर ना आया और ना यह इदर निचे एन मेट्रों की एदर जारी है यहां से उसकी ऐक्सिवेशन की थिक है और ये इलतवा का शिकार रहे है यह पी टीस्याल की जिदनी लाइन है यह उनकी वज़ासिया वह आते हैं वो आते हैं वो बोलता है पीटिसे वाले को आपस में इतनी ही है कि एक इसक्टर की वज़ा से यहां पर खुडाई का काम मुकमल नहीं ऊ रहा है और यहां पर जो इन्वेस्टर इस नहों अपने अपने इंवेस्ट किये हैं, पैसे किसी भी चुईस में, वो पिछले आठ महीने के इसी तरह से खार हो रहे हैं, आदर ने कहा कहाँ बात की? मैंने इदर LDA वालों को बात की वालों को मैंने बताया फिर उसके बाद ठेके दारूं को मैंने बताया मैं तक्रीबन को एक साल से अपनी जेव से कराया दे रहा हूं ठीक है आलमोस शुरू नहीं हुआ कैफे शुरू है मेरा अंदर सारा काम कंप्लीट है लेकर ये गंद और कैसे शुरू करूं ना पारकिंग है यहां पर ना कैसे लोग आएंगे कैसे कस्टमर आएंगे मैं तो बहुत ज्यादा इरिटेट हुए इसकी वजह से ठीक है मेरी ही है कि आप जो जो इन्वेस्टर भागेंगे सारे भागेंगे देखें यह पाकिस्तान केबल है इनोंने अ ईफिशंसी होनी चाहिये थी, नई हकोमत थी, कारकरदगी अच्छी होनी चाहिए थी, लेकिन वोट थीड़लापमेंट हमें देखने को नहीं मिल रही है, वो तेजी वो फुर्ती हमें देखने को नहीं मिल रही है। देखें जो उन्होंने वादे किये थे जो हमें बताया गया था उसके मताबक तो उन्होंने कुछ भी नहीं किया यहां पे ठीक है उन्होंने बहुत होप दी थी थी वाम को यह होगा वो होगा लेकिन उसके बरक्स चलें आइए इन्होंने कुछ भी नहीं किया मैं खुद को दिया है मेरे अंकल हैं वो PTI के MPA के मीद वार है लेकिन जो होफ दी थी उन्होंने वो उन्होंने बिल्कुल उसके नहीं परसेंट भी डिलीवर नहीं किया वाम और इस ट्रेंड बनेगी या नहीं बनेगी लेकिन इससे मुलहका जो सडके हैं जो के अवाम के लिए बननी चाहिए और इसके उपर ज्यादा लागत भी नहीं आएगी इसको कम्प्लीट जरूर होना चाहिए यही चीज़ आज हम अपने प्रोग्राम में हाईलाइट करें अपसे हिल तवाका शिकार हैं और क्या आपको क्या अजियत होती है जब काम आपकी दुकान के सामने पैंडिंग होता है एक्शली मुझे तो ऐसे लगता है कि यह गवर्मेंट जो आटो पर चल रही है कुछ समझ नहीं आ रही कि क्या कोई लॉन आडर की स्टुशन हो देख लें आप यह को गूड गवर्नस मुझे अजीब साई स्टुशन लग रही है लगता है कि कोई चीजे स्टैटक हो चुक और इसके लाव यह तो आपके पास पैसे ही नहीं होगे तो महंगाई तो डेफिनली होगी यह आपका तालूप कहां से गुजरामाला से गुजरामाला से यहां पे काम की सिल्सले में? ड्राइवरी है मैं कार्श लाता हूँ ड्राइवर हूँ कैसी गुजर रही है जिंदेगी मेहंगाई है नहीं है आप क्या कॉमेंट देंगे? पंगाई तो बहुत ज्यादा है आप गुजरामाला में नौकरी करते थे पंद्रा देने वे ब्रोजगार हैं नौकरी से जवाब हो गया क्यों? काम ही नहीं चाला रहा है फैक्टरी बंद हो गया उनने जवाब दे दिया इत्रावाला में कितनी फैक्टरीज बंद हुई हैं? काफी तक्रीबन बंद हो गया फरनस अच्छा अब लाहॉर काम की तलाश में आये हैं? हाँ जी मिल गया काम? नहीं जी काम की तरसे मिल दा है हर बंदा जुआप देता है काम है ही नहीं कारबार नाजी नैपियर रोड पर इस वक में माजूद हूँ और यहां पर भी आप देख सकते हैं काम हो रहा है लेकिन यहां पर काबल गोर बात यह है जिसको हाईलाइट करना बहुत जरूरी है सेफटी बेरियर्स के नाम पर यह लिफाफे यहां पर लगाए हुए है जो के अगर बारिश हो जाए और यहां पर पानी भढ़ जाए तो शहरियों के लिए वबाले जान बन जाएगा कोई भी यहां पर हाथसे का शिकार हो सकता है इसके इलावा यह जो प्रोजेक्ट है कब से इसके उपर काम हो रहा है और इसको मजीद कितना अर्सा लगेगा यहां पर दुकानदार मौजूदें इनको इसकी वज़ा से क्या मुश्किलात का सामना है और इनको राह देने के लिए रासा देने के लिए क्या काम किया गे इनसे जानते हैं कौन सी शॉप है आपकी? यह वली है में क्या काम है? कॉरियर सर्विस है माज़ कॉरियर सर्विस है आपकी तो ये कब से चल रहा है यहां पर काम ये तकरीब बन्त हो गया इनको पूरा रोड ब्लोग को वगार रस्ता पैदल के लिए भी रस्ता नहीं है बताया है नहीं हम घर से आया रोड बंद हुआ है सारा टूटा वहा है तो कहरें इसको कोई लैटर भी ने कोई लैटर कुछ नह बताया और कह रहें आप इसको कर थ्री मन्त लगेंगे मीना हो गया अभी काम कुछ भी नहीं हुआ यह देखे बस थोड़ा सा काम हो आपको कस्टमर ही नहीं आरे वेले बैठे में है काम ही कोई नहीं है कारोबार बंद हो आगा है क्या सोचा आपने क्या सोचना अब गुज कर भी लोगों से हम बात करते हैं आगे की जानिब चलते हैं इस लूकेशन पर आपको हमने साथ मनाजर दिखाए हैं नेपियर रोड है यह और यहां पर इस तरह से यह प्रोजेक्ट बन रहा है दुकानदारों को आगाह नहीं किया गया इसके इलावा यहां पर सेफटी मेयर्स का ख्याल नहीं रखा गया इसके इलावा आप यहां पर अगर बारिश वगर वस्कृत इन को नहीं बताया गया है आगे के जाने कुछ लोग हैं हमसे बात करना चाहते हैं यह उनसे बात करते हैं नाज़रेठे ने यह नपियर डोड जो है वह अकेला नहीं हैं टिखार इसके इक मैयर्स को बाहर की रोड भी है धूल मट्टी से निजात मिले और अवाम को सफाई वाला एक साफ सुत्रा महल जो है वो मिले प्रोग्राम की दूसरे हिस्से में हम बात कर लेते हैं महंगाई के उपर के अभी तक हकुमती कारकरदगी महंगाई के उपर क्या रही है हकुमत ने अवाम को रिलीव देने के नहीं एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा नाजरें ब्रेक के बाद आपको दुबारा से उशामदीर केहते हैं शेहर में जो जारी तरक्याती काम हैं, इलतवा का शिकार हैं और किस तना से तरक्याती काम किये जा रहे हैं ये आपको हमने कैमरे की आंक से दिखा दिया है आगे बढ़ते हैं हम मेंगाई पे बात करते हैं Honorable Prime Minister of Pakistan उन्होंने 15 अरब की सबसेडी युटिलिटी स्टोर को दी है लेकिन चेर्मेन युटिलिटी स्टोर के मताबिक अभी तक वो सबसेडी पहुंच नहीं पाई है जिसकी वज़ा से युटिलिटी स्टोर पर अवाम का रश्ट नहीं है लेकिन उसके बरकस हम ये भी देखते हैं कि युटिलिटी स्टोर पूरे पाकिस्तान का सिर्फ और सिर्फ आठ से दस फीसद हिस्ता ही पूरा कर पाते हैं बाकी की आवाम किस तरह से जिंदगी गुजार रही है और बाकी की आवाम महंगाई से क्या परशान है ये नहीं उनी से हम जान लेते हैं शहरी हमारे साथ मौदूद हैं जो के सबजी लेने के लिए आया हूँ लेकिन इस सबजी पहले महंगी तो बहुत जादा पस भी घंडी हो गई है डालें हो गई चीनी हो गई है लेकिन इस तो पसल माशाल्ला बहुत ज्यादा हुए है प्यास ति अहिख में आप निऑ घी का क्या हाल है बहुत महंगा असे झाम होना चाहिए कि महरी कम होनी चाहिए आपके चामुली बेंगे हैं आटा भी है अब दस्याब होना शुरू हो गया है यह निके हकुमती जो अग्दामात है उनका नतीजा निकल रहा है आइसा बहुत शुक्रिया हम से बात करने के लिए और भी लोग है यहां से बात कर लेते हैं टिमाटर जो है वो कमोंगे 30 अब यह क्लाया पढ़ता पांक फुर्पे में मंडी माल पहुंग जाता है इस वाज़े से सथे होगे पंजाब के अपने टिमाटर हैं पैदावार ज्यादा हुए महेंगी क्योंसी चीज है अभी महेंगी कोई भी निया सब सश्ती है अब सश्ती हो गई है कि मजीद अभी स हो रहा है यह 225 तो क्लाष कर गए गारेड़ है और बिचली के बिल यह पेले जएदा होते हैं लेकि यह जो जो रोद मर्ला की चीज़ें तो क्या चीज है नहीं एक हम्पों को काम करना होगा उस चीज के पर रिलीव देखे अवाम को थोड़ा सब्सून हो जाएगा यह जो मुझूदा गोर्मेंट है इनके बस में नहीं, इनके अख्तियार में नहीं यह अवाम को रिलीफ नहीं दे सकते हैं असलामलेकूम, हकूमत के जो महंगाई के खिलाफ महंगाई को काबू में पाने के लिए एक दमात हैं, उससे अवाम को अभी रिलीफ मिल रहा है पस कुछ थोड़ा-थोड़ा ही आए, कोई ज्यादा तो नहीं है किस डारेक्शन में जाना चाहिए ह हकूमत को? कंट्रोल करना चाहिए मंगाई को लाहौर शहर के तरक्याती काम, ड्वेलपमेंट के काम जो हो रहे हैं वैसे जैसे? आपके कौन-कौन से काम रुके हूए? नहीं, मारा तो कोई काम नहीं रुका हुआ हुआ वैसे शहरीों के भी ओते है, नोक्रियां नहीं है नोक्रियां जो है, वो नुकी हुई है वो भी रुकी है, ठीक है किस डिरेक्शन में जाना चाहिए ह हकूमत को? किस तीज के उपर सबसे ज्यादा काम करना चाहिए? पस महंगाई को कंट्रोल करना चाहिए जो लो लेवल लोग हैं, उनका ख्यार रखना चाहिए जो द्याडीदार लोग हैं, उनका ख्यार रखना चाहिए उनका ख्यार रखना चाहिए लोगों को रिलीफ देना चाहिए इस चीज पे अभी रिलीफ तो दिया है चीनी के उपर, मिल गिया आपको रिलीफ? नहीं मिली नहीं मिली और अगर मिली है तो कितने रुपे किलो? वो यह वे पिचासी असी रूनापे रुपेर, सौर रुपेर ने आटा? आटा ने हमने गंडम ली वी है उससे इस डिरेक्शन में मज़ीद काम करने की जरूरत है अभी हकूमत अवाम को रिलीव देने के लिए हर जो आम चीज लोगों के लिए वो सस्ती होनी चाहिए सब्दी होनी सस्ती होनी चाहिए वो ट्मार्टर से सस्ते हुए हैं अलू सस्ते हुए हैं बाकी जो रोज बाकी जो रोज जासे पर्चून की शॉप पे कुछ लोगें उनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं असलाम लेकुम शहरी हैं आफ हमारे साथ मैं यह पूछना चाहती हूँ हकोमस जिस डारेक्शन में काम कर रही है उससे अवाम को फाइदा हो रहा है खुछ फाइदा नहीं हो रहा है घृब घृब तर हो जा रहा है आटा भी महिंगा गी भी महिंगा डाले चीज महिंगी आज कुछ नहीं जा रही है यूटिलिटी स्टोर पर तो यूट रश बोत होता हम कैसे जाए उतर रश होता है जी बहुत जाएदा के और तो रस नहीं होता होता हम बड़ी दो तीन दाख चीज पर लाइन लगी है चीनी पर जी चीनी पर आटे पर चीज पर लाइन लगी होती है यह मिर्चे ती यह एक सुछास रह आधा किलो मिल रही है हर चीज महिंगी कर दी जा और अथ जो ठीम पर पइसे च मुल को कं इसित की किमत कंट्रोल हुई है आघी सा मुशनानी जाइक चाहती हूं कि आठे कीक चीमत कंट्रोल हुई है पीछे से मिल्क को कंट्रोल किय возмож माफिया को है गवर्मनट रेट पे आ गया किक्सogen घ्रटा टाहिए चिके as कर रहे हैं तीर्ट को बचर दे रहे हैं ऊडिक है तेल रही तो सब्सक्राइं सब्सक्राइब वहां पर क्या हाल है जो कीमते हैं अशे खुरुनोश की अशे अशे सर्फ की उधर कोई नहीं नहीं पूछने माला था चिनी उतर नब्यर्वा किलो बिगती है जो आटा है उतर पहुंच रहे हैं जो चोटे शहर या देहार या कसमे हैं उनका बुरा हाल है इसलिए ब़े शहरों की वजची बात किया हुने के बडे शहरों में तो मीडिया की वज़ा से अवाज उन्चे पहुंच जाती है उपर लेकिन छोटे शहरों को भी देखा जाए और उनके ऊपर या जाए यहां पर करने हैं लगाी काम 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 ही काम हो जाये क्या करना चाहिए । जञा छाएं दूर्भ्स हम लाइँ आप है किपनॉट करने रें जबारा कंछा पर काम मोर्या को यह कर मे काहना चाहिए जो है महिंखाई को कुछ गर्मा निए किया जा रहे हैं अजसे नताइश चाहते हैं आटाइश्प एस्बालत नुजाशी कुमादा चीदी अगल आप कैसे नताइश चाहते हैं क्या काम करना चाहिए अग्माद को को गरीब में रोटी ने खाननों मिले गरीब मुझा भूलो आदा ह कि अपर की ओना बुक्ट अब लेंगाई कम हुई है काम किया जारा है महंगाई कम गड़ने पर नहीं नहीं हुई क्या चीज कम नहीं हुई है क्या चीज बहुत ज्यादा महंगी है साब कुछ चीनी महंगी है जीनी महंगी है आप यूटिलिटी स्टोर से क्यों नहीं लेते बस कहां से जाएं पता नहीं है यूटिलिटी स्टोर का क्या है नहीं नहीं पता नहीं जहां से अवान चीजे ले र करने के लिए बहुत सारे कांग कि जा रहे हैं इनका कोई फाइदा हो रहा है अमांको हम्रक्षासां किया में कुछ भी है। लेकर पहले तो इतना था कि हम टमाटर एक हंडीप करने के लिए कितनी चीज़ें उसमें डालना पड़ती है तो मिर्चे ही इतनी महंगी थी हरी मिर्च और टमाटर ये सारा कुछ हमें तो अब कुछ जाके कुछ बेतर हुआ है किस जारेक्शन में हकोमत को काम करना होगा कि आवाम को रिलीफ मिल सकेगा काम तो खूमत के बड़े करने वाले अगर वो करें तो यह से महंगाई काम करें और हर चीज महंगी है कपड़ा जूते सहत का शौबा बीमार होना बहुत ज्यादा है अब आगे बढ़ते हैं हम चलते हैं पंजाब असंबली जहां पर सेशन हो रहा है आज इजलास हो रहा है वहां पर चलके देखते हैं कि जलास में क्या आमां के इस इशुपर बात की जा रही है या नहीं की जा रही एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेगा नाज़रें ब्रेक के बाद आपको दुबारा से कुछ आमदीर कहते हैं समली में जब हम मौजूद होते हैं हमारा मकसद यह होता है हमारी कोशिश ही होती है कि तमाम वजीरों से MPS से बात करें चाहे वो उपोजिशन के हों चाहे वो हकुमत वक्त के हों हमने उपोजिशन रहनुमाओं से बात की है जिसमें हमजा शेहबास भी शामिल है हमने जब हकुमती वुज़रा से ये MPS से बात करना चाही तो वो आज कत्रा रहे थे मीडिया से बात करने को जिन में बेशमार वुज़रा थे हम ये चाह रहे थे कि उनका फ़र्जन प्रोग्राम में शामिल हो सके वो क्या कहते हैं आज के इजलास के हवाले से तरक्याती कामों के हवाले से लाहौर की ड्वेलपमेंट के हवाले से लाहौर में जा बजा पहले कूडे के हवाले से महंगाई के हवाले से हकुमत का मौक अखिर है क्या वो आवाम को जवाब देना चाहते हैं या नहीं यह हम जानना चाह रहे थे लेकिन अनफॉर्चनेटली वुज़रा इस पर बात कर नहीं रहे या मीडिया के सामने फेस मीडिया को करना नहीं चाहते आईए चलते हैं जो भी हमसे बात करना चाहता है हम नहीं रुकेंगे हमान केशों पर बात करेंगे आईए चलते हैं मजीद गुफ्तवू हम करते हैं लाहॉर ने पैरिस बनना था थूपिया ना बन जाए अभी मैंने कहा है मैंने कहा कि वो कोड़े के धेर भी लगे हुए है और इसी लहौर में और इंच ट्रेंड ने चलना था और आपको आज बता दूं कि जो वहां का पिशावर का जो केंट बोर्ड है ना उन्होंने कहा कि हम यह मेट्रो बन भी गई जो के डेट साल हो गया इसलामबाद में, मुल्तान में, एक खरब में और एक खरब से पिशावर बीराटी का बजट तिजावस कर गया है अभी तक कोई डेट नहीं है तो ये तो मैं समझता हूँ महंगाई भी है, ना एहली भी है, चोरी भी है, उपर से सीना जोरी भी है अवाम पे कर रही है, उनके उपर बात नहीं होती है, बात होती है, सीटा वाइफ पर आयान अली पर इस वे बात शुरू होती है, इस वे बात खरतम हो जाती है, अवाम को कौन से नवाफिल का सवाब हो रहा है, ये इतना बड़ा इजलास करवा के, देखिए, इजलास का ख आपरली कंडक्ट किया जाए आज तारीख बनी है यहां पे कि आपोजिशन तो वाक आउट करती थी आज हमने हकोमती बेंचिस को यहां वाक आउट करते देखा है नई रिवायात काइम हो रही है नई पारलेमानी रिवायात काइम हो रही है और मैं आपको याद दिलाता दिया गया और गवर्मेंट वालों ने वाक आउट किया तो हमने फिर यहां अवामी इतजाज बाहर किया महंगाई के खिलाफ ऑपोजिशन लीडर मिया हमजा शेबाज शरीफ की सरवराही में पूरी पारलेमानी पार्टी हमारी मौजूद थी और हमने यह जो आटे का क्रा इसे रोटी का महंगे होना यह तमाम तर इशूस पे यहां पे नारे बाजी भी हुई है और इन इशूस को उठाया है क्योंकि यह इशूस फ्लोर अफ दा हाउस उठाये जाने चाहिए थे अब हमें समझ नहीं आती कि वजीर आजम पाकिस्तान कहते है कि आप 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 126 दिन के धरने थे तब तो आपको मीडिया बड़ा पसंद था तब तो क्योंकि आपको कवरेज भी मिलती थी आपकी बात भी सुनी जाती थी अब अगर कोई हकायक बताता है या महंगाई की बात करता है तो आपका ख्याल है यह साधिश है दूसरा आप कहते है कि यह आटे का और चीनी का जो क्राइसिस है जिस माफिया ने पैदा किया उसका मुझे पता है तो आप नाम क्यों नहीं बताते है अभी तक FIA की तहकीकाती रिपोर्ट जो वजीराजम को पेश होई वो अवाम के सामने क्यों नहीं लाई गई हमने सेनेट के अंदर भी एक रेजलूशन पास कराया है मज़ोरिटी के साथ हमारी वहां मज़ोरिटी ऑपोजिशन पार्टी की पीपल्स पार्टी जे-ई-ई-ई-ए-फ और मुस्लिम लीग ने मिलके वो रेजलूशन पास कराया है हम वहां पे पूरा दोर दे रहे हैं कि इसको पबलिक किया जाए और अवाम के सामन यह हमारे से कोताई हो गई आपने तो गवरनर हाउस की दिवारे गिरा के इसको लाइबरिरी बनाना था तो कहां गए वो दावे आपके शहाना इखराजात हैं एकोनामिक पॉलिसी आपकी क्लियर नहीं है आप बड़े-बड़े सरमायादारों को जो है वो आप बेनिफिट दे रहे हैं तो गरीब अवाम की रिलीफ के लिए आपने आज तक क्या किया है आप इस आप में एहलियत ही नहीं है कि एकोनामिक पॉलिसी बना सकें देखिए हमारे दोर के अंदर 86 रुपे लिटर पेट्रोल था 100 रुपे पे डॉलर था आप कहते हैं कि शुकर अदा करें गरीब का जो है वो जीना दोबर होगा और यह उसकी जिदगी अजीरन करेंगा बहुत शुक्री आप से बात पर नाजरेंड हमारे साथ हकूमती सफों से रहनुमा मौजूद हैं जिनकी रेकोजिशन के ओपर आज का इजलास हुआ है और आज के इजलास में कोई खातिर खा कि जो महंगाई और पीछे आटे का भोरान था इस पर हकूमती रिपोर्ट क्यों नहीं आरी इस पर हमने इजलास रेकोजिशन किया था और अगर हकूमत रेकोजिशन के अजन्डे पर ही का अब इजलास को इजन्डे पर ही निलाई तो इजलास कैसे चलेगा अब पहला और अगर वो रिपोर्ट ही सब्मिट नहीं करेंगे तो हम इजलास कैसे चलने लिए और अगर ये रिपोर्ट को छुपा के रखेंगे और अपने मन पसंद अफराद के ओपर जो जिम्मेदारी आइद होती है उसको अंडर दे कार्पिट फेंगे तो ऐसे कैसे चलेगे अब जो अवामि दिल्चस्पी के अमूर है उसमें डिवैलिपमेंट के काम हैं डिवलिपमेंट के काम शहरे लाहर वो शहर जो के बहुत रक्की के मनाजर जो तहा वो तैय कर रहा था लेकिन अब हम देख रहे हैं कि एक मोई आपूल और अवाम खार हो रहे हैं इसके लावा औरिंज ट्रेन का मनसुबा 91 अरब रुपे और 200 अरब तक पहुंच सकता है। उसके लिए क्या करेगी ओपोजिशन। हम तो इन्हें मजबूर कर रहे हैं कि ये PSDP को बढ़ाएं। इन्होंने उसको बिल्कुल कैप कर दिये हैं। ये ना तो ये political decision करने की सलाहियत रखते हैं। और ना ही executive की आम इनके जो भी कोई किये गए फैसले हैं उनको पूरा कर उसकी वज़ा तलाश करें के। देखे, development के अंदर इतना भड़ा फर्क जो है। उसने basically standstill पर ला दिये। जो सड़क तूटी थी वो मजीद तूट रही है। जहां पर कुछ स्कूल में कुछ होने वाला था वो उसमें मजीद बिगाड़ पैदा हो रहा है। जैसे आपने एक मोरिया पुल का नाम लिया तो आप जाके देखे, जगा जगा कच्रे के धेर लग रहे हैं। पुरे शेर का बुरा हाल है। हम लोग जब भी रिपोर्टिंग करते हैं, हम फैक्स जाने की कोशिश करते हैं। जो इदारों के चेर्मेन हैं, वो ये कहते हैं कि बुजिश्टा अवाम का टेक्स का जो पैसा है, खजाने को लुटाती थी दोनों हातों से। हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। ये बड़ी बोंडी दलील है। मैं नहीं समयता कि इनकी बाद में वजन है। जब आप अपने बजट को फ्रेम करते हैं हर साल, तो वो एक फिसकल रिस्पॉंसिबिलिटी का डॉकुमेंट होता है। अगर हम वसाइल का रुख पबलिक की वेलफेर की तरफ मोड़ते हैं, तो कौन सा जुर्म है ये। तो ये अगर अगर इतनी फिसकल स्पेस ना हो, तो हम कैसे कर सकते हैं। और फिर जो डेट है, अगर आप डेट को प्रोड़क्टिविटी पे यूज करते हैं और उसके साथ GDP में फरक पड़ते हैं और सुबे की जो शरह नमू है उसमें फरक आते हैं, तो वो तो बेतरी की बात है। अगर इनको इतनी समझ भी नहीं है और ये बेसक से नावाकिफ हैं तो इसमें हमारा गुना नहीं है। कम्यूनिटी से के बराबर के राइट्स चाहिए तो हम पॉलिटीशन को वैसा भी हेव भी करना पड़ेगा। जब हम बात मुझ खोलते हैं बिलो दा बेल्ट बात आप पॉलिटीशन अगर पॉलिटीशन की खुद क्रेक्टर असेसिनेशन कर रहे हैं। पॉलिटीशन दूसरे पॉलिटीशन के कपड़े उतार रहे हैं। तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि आपकी ब्रॉकर्सी आपकी इज़त करें वो क्यूं करें। आज इस आज ही जो सेशन कॉस्ट है ये टेक्स के पैसे से यूनों कि आपको पता है कि आज की एक दिन की कॉस्ट क्या पढ़ी है तो ये आयान अली और सीटा वाइट का जिकर तो आपकी सफों में से हुआ देखें मेरी बासों ने मैं जो कहना चारी हूँ इन्होंने जो बात शुरू किया वो भी तो देखें ना इन्होंने हरीमजादे से बात शुरू की मैं तो पॉलिटिशन्स की बात करी, मैंने किसी जमात का नाम नहीं लिया आपोजिशन जिमादारी का रोल प्ले करें, कि इशू उस पर बात करें इशू वर्सिस इशू अपनी खुबसूरती आएगी, आपके बात में, आपकी बात में वज़न आएगा और लोग आपकी फिर इश्ट करना शुरू कर देंगे, और खामखा कोई किसी की इश्ट नहीं करता, इश्ट करवानी पड़ती है, इश्ट कमाई जाती है असमली में तो बात नहीं हुई है, टेक्स का पैसा जो है, आज के सेशन पर जाया हो गया और जो अजलास है, वो मलतवी हो गया है, पीर तक मलतवी हो गया हम अपने प्रोग्राम में बात कर लेते हैं हम अपने प्रोग्राम में अवान की दिल्चस्पी पर बात करना चाहते हैं, अवान की दिल्चस्पी यह है कि महंगाई कब कम होगी एंटी करॉप्शन में वजीर आजम सहाब ने रिपोर्ट मांगी है एंटी करॉप्शन से इदारों से रिपोर्ट मांगी है लेकिन तब तक अवान क्या करे अपना वक्त गुजारने के लिए सिर्फ आखरी बात करूँगी आपने भी जब जे जो सेशन की बात की आज हमारी ऑनरेबल आपजिशन ने बात करने का मौकई नहीं दिया उन्होंने बात की नहीं है और परसनल नाइज हुएं परसनल अटेक की हैं हमारे मिनिस्टर्स के ओपर जाती अटेक की हैं ये बहुत बात हैं और डेमांड क्या थी क्या जी आई जी साहब हमारी एज़त करे कोई भी करे मदीहा करे मैं करूं पबिलि करे उसके लिए क्या हम हमारे लंग्विज हमारी चीजह ठीक हैonders बसे पहले मेरा यह जैल कि MBA से बात की है अब हम मज़ीद इजलास की डिटेल्स जान लेते हैं हमाई नुमाइंदे यासीन मलिक साहब हमाई साथ मौजूद है यासीन आप प्रोग्राम में आपको खुशाम अदीद यहते हैं आपने कभी ऐसा देखा है कि कभी हकूमती वुज़रा नहीं अपने ही डेप स्पीकर के खलाब कुई ना कोई ओठ जाता था बहुत खास आप पोजिशन मार्ट करते हैं अब हुआ यह है कि जिस पार्टी का अपना डिप्टी स्पीकर है उसी पार्टी ने आपने ही डिप्टी स्पीकर के रवये के खलाव अगा उतिजाज किया था इतना बुना रवय गया स्कियोर्टी वर्डर रोका, उनका ख्याल है कि उनकी ये और उनकी टीम की तजलील की गी, तो इस वज़ासे उनों पिछले जलास में स्पीकर प्रवेजल ही ने एक खुसी कमेटी तशकील दी थी कि इसकी तहकीकात कराई जाएं, आज उसकी रपोर्ट मागी गई, तो र अपने लिए नार्वा सलूक की रिपोर्ट मांगी जा रही है, जो अवान के लिए नार्वा सलूक हो रहा है, तरक्याती काम रुख गए है, और इसके इलावा ट्राफिक के बड़े मसाइल है, महंगाई ज्यादा हो गई है, क्रोड़ों रुपे की लागत से एक सेशन होता है, और वो भी इलतवा का शिकार हो गया. जब तक कोई और इस चेर पे बठा हो, तो फिर इस जलास पर खर्चा कितना आता है, और यह जो अवान देख रहे हैं, इनका कितना खर्चा होता है? अपनी जात के लिए, यह मुतहद होने के लिए, अपने हकूग की बात करने के लिए, क्या हम एक कमेटी बनाए हैं और मुतहद होने की बज़ाए, आपस में गुत्थम-गुत्था और दस्तों गेरे बाह होते होते रहे गए. और एजंडा क्या था, रेकोजिशन किसकी थी, क्या चीजे जेरे बहस आनी थी और नहीं आई? आज बहुत आहम जंडा था, आज जंडे में महंगाई, मनों मान पे बहस होनी थी, जो अपोजिशन की रेकोजिशन पर ये जलास बिलाया गया था, अब ये जलास एक दिन की बज़ाए आप मजीद एक्स्टेंड कर दिया गया है, तो इसमें वो बहस पे आई नहीं, जंडे क तो वो भी थोड़े से नर्म हुए और उन्होंने जलास के जंडे आया बगयरी जलास मुझत भी करने, बहुत शुक्रिया मलिक साब, आज के प्रोग्राम में हमें तफसीलात से आगा करने के लिए, नादिने एवान देख लीचे, यहाँ पर वो ही नुमाइंदगान बैठ आनी थी, जिसने अवाम को तंग कर रखा है, महंगे बिजली के बिल, जिने अवाम ने तंग कर रखा है, महंगे पानी और गैस के बिल, जिने अवाम ने तंग कर रखा है, महंगी दालें, घी, चावल, चीनी, चना, जिने अवाम ने तंग कर रखा है, उसके उपर आज बह आज़र चाहूंगी अपना ख्याल रखे अलाफ़ पाकिस्तान पाइंदाबाद